दोस्तों, आज हम जानेंगे कि आपके वीडियो का CTR कितना होना चाहिए, आपकी ऑडियंस रिटेंशन कितनी होनी चाहिए, आपके वीडियो का VIEW DURATION कितना होना चाहिए, जिससे आप लोग पता लगा पाएँ कि आपका वीडियो अच्छा चल रहा है कि नहीं, आपके वीडियो में CTR कितनी होनी चाहिए, कितनी नहीं होनी चाहिए, कितने VIEW DURATION आपके वीडियो में होने चाहिए। तो इन्हीं सब के बारे में आज हम थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले हम बात करते हैं CTR की। CTR का मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट। अब इसका मतलब ये होता है, आप कोई भी वीडियो अपलोड करते हो तो आप YT studio में अपने सारे वीडियो का CTR चेक कर सकते हो कि कितना परसेंट है। अब आप कैसे पता लगा पाओगे कि आपने जो वीडियो अपलोड किया तो उसका कितना परसेंट CTR होना चाहिए जो कि हमारे लिए सबसे बेस्ट हो। तो देखिए, अगर आप कोई ऐसे टॉपिक पर वीडियो बनाते हो जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है लेकिन उसमें कॉम्पिटिशन कम है, मतलब उस पर अभी ज़्यादा लोगों ने वीडियो नहीं बनाया लेकिन उसकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा है, तो अगर आप ऐसे टॉपिक पर वीडियो बनाकर अपलोड करते हो तो फिर उस पर आपका CTR कम से कम 15% होना चाहिए। 15% आपका CTR अगर उस पर होगा तो फिर वो धीरे-धीरे आपका 20, 25, 30, 35, 40, 50 तक भी आपका पहुंच सकता है। लेकिन अगर आप कोई ऐसा वीडियो बनाते हो जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, कॉम्पिटिशन कम है, तो कम से कम मिनिमम इस पर आपका 15% CTR होना चाहिए। और अगर आप कोई ऐसा नॉर्मल वीडियो बनाते हो जो कि कई सारे लोगों ने ऑलरेडी बना दिया है, आप भी उस पर बना रहे हो, कुछ अलग नए अंदाज से बना रहे हो लेकिन वो नॉर्मल है, तो इस पे आपका CTR मिनिमम 9% से लेकर मैक्सिमम 15% तक होना चाहिए। ये आपका धीरे-धीरे इंक्रीज होता रहेगा, ऐसे नहीं है कि कम होगा, इंक्रीज होता रहेगा। अगर आप नॉर्मल वीडियो कोई भी बनाते हो तो उस पर आपका कम से कम 9% से 15% के बीच में आपका CTR होना चाहिए। और दोस्तों, अगर आप अपने YouTube चैनल पर डेली रोज वीडियो अपलोड करते हो, फिर वो चाहे जिस कैटेगरी का हो, तो वहाँ पर अगर आप रोज रेगुलर अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो तो वहाँ पर आपका CTR कम से कम 8% होगा, तो आपके लिए वो सबसे गुड आप उसको मान सकते हैं। अगर आप रोज डेली वीडियो अपलोड कर सकते हो, आप कीवर्ड जो है सर्च वगैरह करके आप देख सकते हो, बदल सकते हो, लेकिन इस पर आपका अगर आप रेगुलर वीडियो अपलोड करते हो तो वहाँ पर आपका कम से कम 8% होना चाहिए, ठीक। और मान लेते हैं कि आपने वो वीडियो अपलोड किया, उसके एक महीना बाद में आपने देखा कि उस पर मेरा व्यूज़ बढ़ चुका है, तो उस पर कम से कम आपका CTR जो है वो 6% होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने एक हफ्ते बाद चेक किया, अगर आपका उस पर CTR 8% है तो बहुत ही अच्छी बात है, उससे बढ़ रहा है तो और भी अच्छी बात है। लेकिन अगर आपने एक महीना बाद चेक किया, आपका व्यूज़ भी उस पर बढ़ा है, तो वहाँ पर आपका 6% CTR होना चाहिए। ऐसी बात नहीं है कि अगर आपका CTR 15%, 20, 25% हो तो ही वो आपके लिए सबसे बेस्ट होगा, क्योंकि YouTube के कहीं भी रूल और पॉलिसी में ऐसा नहीं लिखा है कि आपको इतना ही CTR चाहिए तो ही आपका जो वीडियो है वो वायरल होगा। इसकी अलग-अलग कुछ श्रेणियां बनाई गई है, जैसे कि मैंने आपको बताया कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनमें अगर आप वीडियो बनाते हो नॉर्मल हो या फिर अगर आप डिमांड जिसकी ज़्यादा है, फिर रेगुलर अगर आप काम करते हो तो आप, उस पर आपका अगर इतना इतना CTR रहेगा तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि आपको हाई CTR ही करना है, ठीक है। अगर आप रेगुलर वीडियो बनाते हो तो 6-8% आपका रहेगा CTR, तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। बात करते हैं एवरेज VIEW DURATION का। अगर आप वीडियो अपलोड करते हो तो YT studio में आप जाकर चेक कर सकते हो कि मेरे वीडियो को कितने मिनट तक लोगों ने देखा है। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, अगर आपने 8 मिनट से कम का वीडियो बनाया है, 7.5 मिनट का, 6 मिनट का, 5 मिनट का, तो वहाँ पर आपका एवरेज VIEW DURATION 50 प्लस है, तो आपके लिए सबसे बेस्ट है। वहाँ पर आपको कोई भी घबराने वाली बात नहीं है, वो आपके लिए सबसे बेस्ट है। अगर वहाँ पर आपका 50% प्लस अगर आपका एवरेज VIEW DURATION अगर उससे कम है तो आपको थोड़ी सी और मेहनत करनी पड़ेगी। अगर दोस्तों आपने कुछ ऐसा वीडियो बनाया जो बहुत ही कम मिनट का है, जैसे 2.5 मिनट का है, फिर 3 मिनट का है, तो यहाँ पर आपको एवरेज VIEW DURATION ज़्यादा चाहिए होगा, वहाँ आपको 50 प्लस चाहिए होगा, लेकिन यहाँ पर आपको 60 टू 70 प्लस आपका अगर एवरेज VIEW DURATION है, अगर आपका वीडियो 3 मिनट से कम का है तो यहाँ पर आपके लिए सबसे बेस्ट एवरेज VIEW DURATION रहेगा, वो 60 टू 70% रहेगा, तो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। दोस्तों यहाँ पर अगर आप कोई ऐसा वीडियो बनाते हो जिसका, अ, ड्यूरेशन सबसे ज़्यादा होता है, जैसे 10 मिनट से अगर आपने ज़्यादा का ड्यूरेशन का वीडियो बनाया, लंबा चौड़ा वीडियो बनाया, तो वहाँ पर आपको 35 से 40% अगर आपका एवरेज VIEW DURATION निकल के आता है तो ये आप लोग के लिए सबसे अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो मैंने आपको आज बताया कि CTR आपका कितना परसेंट होना चाहिए, साथ-साथ आपका एवरेज VIEW DURATION कितना होना चाहिए। ये सारी की सारी चीज़ें जो है आप लोग सोच समझ कर अगर इसको दिमाग में लेकर वीडियो अपलोड करोगे तो आपका भी वीडियो वायरल होगा। अगर वायरल भी नहीं होगा तो पहले के मुकाबले थोड़ा बहुत तो इम्प्रूवमेंट उसमें आपको दिखाई देगा ही देगा। ये सारी की सारी चीज़ें आप अपने YT studio में जाकर चेक कर सकते हो। पिछले वीडियो में ऑडियंस आपकी कहाँ पर, आ, नाराज़ हुई या फिर कहाँ पर आपके वीडियो को छोड़ कर गई, वो सारी गलतियाँ आप अपने आने वाले फ्यूचर में वीडियो में सु-, सुधार सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने YT studio में आसानी से जाकर चेक कर सकते हो। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो उसको भी सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you so much for watching, bye.